नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है दोस्तों agnus castus. Agnus castus हमारे शरीर में कहां कहां असर करती है, किन किन बीमारियों में हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, यह हमारे शरीर में कहाँ असर करती है, किस पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या हमें मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना चाहिए, क्या हमें सिक्स सी एच पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या हमें थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या हमें टू हंड्रेड पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, क्या हमें इस मेडिसिन का यूज़ वन एम पोटेंसी में करना चाहिए, किस पोटेंसी में हमें कब इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, कब हमें सिक्स सी एच मेडिसिन लेनी है, कब हमें मदर टिंचर फॉर्म में लेना है, कब हमें टू हंड्रेड पोटेंसी लेनी है, कब कौन सी पोटेंसी का सिलेक्शन हमें करना है सही टाइम पे, ताकि हमारे शरीर में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिले। आगे जानेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसके मेडिसिन के साथ इस मेडिसिन का कंपैरिजन किया जाता है। और भी ऐसी मेडिसिन है जब agnus castus मेडिसिन काम करना बंद कर देती है तब हमें कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए ताकि हमारे शरीर में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिले। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि हमारे शरीर में कहाँ असर करेगी, जब यह मेडिसिन काम करना बंद कर दे तो हमें किस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझिए, मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं, हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी हेल्थ टिप्स, सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके और कोई भी हेल्थ से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों बात करेंगे agnus castus मेडिसिन के बारे में। दोस्तों यह हमारे शरीर में जेनाइटल ऑर्गन में बहुत ही अच्छा काम करती है, चाहे चाहे वह मेल्स हो चाहे वह फीमेल्स हो, दोनों के लिए आप बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। सबसे ज़्यादा यह मेल्स जेनाइटल ऑर्गन में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि हम इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम की बात करें, impotency is the bell mark key note symptom of this Agnus castus. जी हाँ दोस्तों, इम्पोटेंसी नपुंसकता इसका एक मेन लक्षण है। बहुत ही अच्छा काम करती है, मेल्स में रामबाण की तरह काम करती है, अमृत की तरह काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन। जब भी इम्पोटेंसी की बात आती है, जब भी पेनिस में उत्तेजना नहीं होती तो यह बहुत ही अच्छा काम करती है, bell mark key note symptom of this Agnus castus. जब agnus castus मेडिसिन काम करना बंद कर देती है उसके बाद ओनली फॉर टू मेडिसिन आती है जो बहुत ही अच्छा काम करती है, वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। अब समझ लेते हैं हमारे शरीर में यह कहाँ कहाँ असर करती है। यह हमारे मेल जेनाइटल ऑर्गन में बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों अब जानेंगे क्या क्या हमारे शरीर में सिम्टम देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले नंबर पे आता है दोस्तों इम्पोर्टेंसी। यदि आपको नपुंसकता के आप शिकार हो चुके हैं तो यह रामबाण की तरह काम करती है। मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना चाहिए। मेडिसिन का सिलेक्शन और पोटेंसी किस मात्रा में लेनी चाहिए मैं साथ में भी बताते चलूँगा और लास्ट के वीडियो में भी बताऊँगा कि किस पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। इम्पोर्टेंसी में मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना चाहिए। एक कप आपको गुनगुना पानी लेना है, उसमें आपको 20 बूंद दिन में तीन बार लेनी है। 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर में, 20 बूंद रात में। खाना खाने के आधे घंटे पहले भी ले सकते हैं, खाना खाने के आधे घंटे बाद भी ले सकते हैं। टाइम एडजस्ट करके आप मेडिसिन सूटेबल टाइम में ले सकते हैं। दोस्तों दूसरे नंबर पे आती है उत्तेजना। जब आपको उत्तेजना की कमी है, लिंग में उत्तेजना बिल्कुल भी नहीं आती, तो इस मेडिसिन का उस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। बहुत ही अच्छा काम करती है, रामबाण की तरह काम करती है। दोस्तों नवयुवक, आपने देखा होगा यंग एज के जो बच्चे होते हैं, मास्टरबेशन के कारण उनके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी आती है, बहुत गलत आदतों के कारण उनके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी आती है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। बहुत ही अच्छा काम करती है। उस कंडीशन में थर्टी पोटेंसी में यूज़ करनी चाहिए। थर्टी पोटेंसी में सुबह, दोपहर, शाम कंटिन्यू कम से कम वन मंथ से टू मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिले हैं। इसके बाद आता है दोस्तों जो भी मेल्स हैं जिनकी मैरिज हो चुकी है, मैरिज होने के बाद काफ़ी समय तक उन्होंने एंजॉय किया है, उसके कारण इम्पोर्टेंसी के बाद धीरे धीरे करके शिकार हो चुके चुके हैं, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। उस कंडीशन में इस पोटेंसी का सिलेक्शन 200 पोटेंसी में करना चाहिए। 200 पोटेंसी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। 200 पोटेंसी में चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को, दोपहर में आपको यूज़ नहीं करना है, ओनली फॉर टू टाइम पे करना है, सुबह और शाम। कंटिन्यू कम से कम वन मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। जब मेडिसिन इसमें वन मंथ के बाद मेडिसिन बंद कर देना चाहिए। इसके बाद जो इसकी कॉम्प्लीमेंट्री होती है वह आपको यूज़ करना चाहिए। इसके बाद जो भी सिम्टम्स होते हैं वह पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं, बहुत ही अच्छा काम करती है। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों भुलक्कड़पन। भुलक्कड़पन के लिए यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी आप व्यापार में बैठते हैं, जब भी आप सौदा करने चाहते हैं, कोई भी काम करते हैं, आप भूल जाते हैं, भूल जाते हैं किसी भी काम को आप भूल जाते हैं, तो उस कंडीशन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। इम्पोर्टेंसी साथ में रहती है, उत्तेजना की कमी साथ में रहती है, लिंग में कड़कपन बिल्कुल भी नहीं रहता, कामोच्छा की कमी होती है, बेल मार्क कीनोट सिम्टम में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यह इसके कीनोट सिम्टम है, मैंने जो आपको बताया, आगे मैं डिटेल्स में समझाते चल रहा हूँ। उसमें यहाँ रामबाण की तरह काम करती है। इसके साथ भुलक्कड़पन है तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। डिमनेशिया में भी भुलक्कड़पन आता है पर उसके सिम्टम अलग होते हैं। और यहाँ हम पोटेंसी की बात कर रहे हैं, इम्पोटेंसी भी है, उत्तेजना की कमी है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम है, तो उसमें हमें agnus castus मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों जवानी में भी बुढ़ापों की तरह दिखना, well mark keynote symptom of this agnus castus. जवानी में भी जो बच्चा होता है, लड़का होता है, बड़े हैं, वह बुजुर्गों की तरह देखते हैं। स्किन में जो है शिथिलता आ जाती है, आंखें अंदर जाने लगती है, चेहरे पे ग्लो नहीं दिखता, तो उस कंडीशन में agnus castus मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। उस कंडीशन में हमें सिक्स सी एच पोटेंसी में यूज़ करनी चाहिए, कम से कम सिक्स मंथ तक यूज़ करनी चाहिए। लोअर पोटेंसी का सिलेक्शन करना चाहिए और कंटिन्यू कम से कम सिक्स मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए, तब हमारे शरीर में बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं मैंने जिसमें सिक्स सी एच मेडिसिन का यूज़ किया है, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिले हैं। और भी साथ में जो मेडिसिन है जो इसके साथ चल सकती है वह भी मेडिसिन मैंने पेशेंटों में दी है। साथ ही साथ में सिंगल मेडिसिन के साथ ही agnus castus जो सिंगल मेडिसिन दी है उसके साथ मैंने डेमियाना भी दिया है, न्यूफर ल्यूटियम भी दिया है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिले हैं। साथ ही साथ यदि आप अश्वगंधा का मदर टिंचर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अश्वगंधा के ऊपर एक मेरा पर्सनली वीडियो है, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे देता हूं, वहाँ भी आप देख लीजिएगा, बहुत ही अच्छा काम करता है। यदि साथ में आप यूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। बहुत सारे मेरे ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कमेंट में लिखते हैं कि साथ में हम कौन सी मेडिसिन यूज़ करें, तो मैं साथ में भी बताते चल रहा हूँ कि किन किन मेडिसिन का यूज़ आप साथ में कर सकते हैं। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों फीमेल्स में। फीमेल्स जेनाइटल ऑर्गन में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। ल्यूकोरिया की जब प्रॉब्लम होती है, काफ़ी मेडिसिन वहाँ यूज़ कर लेती हैं, तो ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक नहीं होती, उसको ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा काम करती है। डॉक्टर नेस लिखते हैं कि एक फीमेल्स है जो जिनमें कामोच्छा की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी, वह मैरिज के लिए तैयार नहीं थी, तो उनमें वन एक्स पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ किया गया। कम से कम थ्री मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ किया गया, उनकी जो प्रॉब्लम थी पूरी तरह से ठीक हुई, ठीक हो गई और मैरिज के लिए वह तैयार हो गई। बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं, इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं हैं। वन एक्स पोटेंसी में इसका यूज़ किया गया था, थ्री मंथ तक यूज़ किया था, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। यदि फीमेल्स में लिकोरिया की प्रॉब्लम है, thirty C H thirty C H potency में इस मेडिसिन का यूज़ करना है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जी में सुबह दोपहर से हम कंटिन्यू कम से कम थ्री मंथ तक मेडिसिन यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों कामोच्छा की कमी, जल्दी इरेक्टाइल डिसफंक्शन और नसों में बहुत ज़्यादा कमजोरी है, तो इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। उसमें कम से कम आपको मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना है, कंटिन्यू कम से कम सिक्स मंथ तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। एक कप गुनगुना पानी लेना है, उसमें ट्वेंटी ड्रॉप्स लेनी है, थ्री टाइम अ डे, बीस बूंद सुबह, बीस बूंद दोपहर में, बीस बूंद रात में, कम से कम छः मंथ तक इस मेडिसिन का लगातार यूज़ करना है। साथ में आप अश्वगंधा का मदर टिंचर, न्यूफर ल्यूटियम का मदर टिंचर, दामियाना का मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे दोस्तों। एसिड फॉस इसके साथ यूज़ नहीं की जाती, इस बात का विशेष ध्यान रखना। कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जिसका कॉन्ट्रा इंडिकेशन भी होता है, साथ में कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जो लेंगे तो agnus castus के जो इफेक्ट है वह पूरी तरह से चल जाए चले जाएंगे, इस बात का आप विशेष ध्यान रखें। agnus castus मेडिसिन यदि आप सिंगल यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने जो साथ में मेडिसिन बताई है वह मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं। डॉक्टर की सलाह से यदि आप मेडिसिन यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं।
यदि आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से कंसल्ट करें तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यदि आपके यहाँ होम्योपैथिक नज़दीकी डॉक्टर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे मैं लिंक दे देता हूँ, वहाँ से भी आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं, या व्हाट्सअप का मैं आपको स्क्रीन में नंबर दे दे देता हूँ, आप व्हाट्सअप भी में से व्हाट्सअप में भी आप में से कांटेक्ट कर सकते हैं। अब जानेंगे दोस्तों कंपैरिजन के बारे में कि किस किस मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। बहुत से लोगों को यह जानकारी नहीं होती। और अब बात करेंगे दोस्तों कंपैरिजन में, सबसे पहले नंबर पे आता है दोस्तों agnus castus. जब मेडिसिन काम करना बंद कर देती है उसके बाद कैलेडियम मेडिसिन यूज़ की जाती है। कैलेडियम के ऊपर मेरा पर्सनली दो वीडियो है, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे देता हूं या आप मेरा नाम डाल के सर्च कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा काम करती है। अब जब मेडिसिन कैलेडियम मेडिसिन काम करना बंद कर देती है उसके बाद मेडिसिन का नंबर आता है सेलेनियम का। उसके बाद सेलेनियम मेडिसिन आपको यूज़ करनी है। जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ, बहुत से लोगों को मन में यह विचार आते होंगे कि agnus castus यूज़ कर लें, साथ में फिर कैलेडियम भी यूज़ कर ले और साथ में सेलेनियम भी मेडिसिन यूज़ कर ले, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। यह सीक्वेंस वाइज चलती है, सीढ़ी बाई सीढ़ी हम चढ़ के ऊपर चढ़ते हैं, इसी तरह आपको एक के बाद एक मेडिसिन यूज़ करनी है। साथ में सेलेनियम भी यूज़ नहीं करनी है, ना ही साथ में कैलेडियम यूज़ करनी है, एक एक करके मेडिसिन आपको यूज़ करनी है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इसका कोनियम मैक के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है, इंपोर्टेंसी में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम में भी इस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं, इम्पोटेंसी, इरेक्टाइल डिसफंक्शन, प्रीमेच्योर की जो प्रॉब्लम होती है वह लाइकोपोडियम में भी देखने को मिलती है। इसके बाद नेक्स्ट आती है दोस्तों सल्फर। सल्फर तो सभी लोग जानते हैं। इसके बाद सल्फर बहुत ही अच्छा काम करती है। इन मेडिसिनों के साथ इसका कंपेरिजन किया जाता है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। जब लक्षण पूरी तरह से मैच करते हैं, यदि लक्षण पूरी तरह से मैच कर रहे हैं उसके बाद आप मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं तो आपको बहुत ही अच्छी और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। पेशेंट के जो भी कंप्लेंट्स है वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो अब बात करेंगे दोस्तों मेडिसिन के डोज के बारे में कि सिलेक्शन ऑफ this potency किस तरह से यूज़ करें। दोस्तों आपको काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है तो हायर पोटेंसी में ना जाए, लोअर पोटेंसी में जाए, जैसे सिक्स सी एच पे जाए, थर्टी सी एच पे जाए, इससे हायर पोटेंसी में ना जाए, टू हंड्रेड वन एम पे ना जाए और मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। जब क्या होता है कि काफ़ी समय से प्रॉब्लम है तो धीरे धीरे करके मेडिसिन लोअर पोटेंसी में हम यूज़ करें और काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करें तो हमें अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। यदि हायर पोटेंसी में हम यूज़ करते हैं तो रिजल्ट्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। जब एक्यूट कंडीशन होती है तब हम हायर पोटेंसी का सिलेक्शन करते हैं। यदि हमें एक दो महीने से प्रॉब्लम हो रही है तब हम हायर पोटेंसी का सिलेक्शन करेंगे और जल्दी से ठीक हो जाएंगे। और जब हमें काफ़ी लंबे समय से प्रॉब्लम है तो लोअर पोटेंसी का सिलेक्शन करेंगे और काफ़ी लंबे समय तक करेंगे, तब हमारी जो समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इस तरह से मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। मैं सीक्वेंस वाइज यदि आपको बताऊं तो मदर टिंचर फॉर्म में आप यूज़ करना चाहते हैं तो एक कप गुनगुने पानी में दिन में तीन बार यूज़ करना है, बीस बूंद। इसके बाद आता है six C H. Six C H का आप रिपीटेशन भी बार बार कर सकते हैं या इसका एक बेनिफिट है चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में सुबह दोपहर शाम यूज़ करना है। चार बार, पाँच बार, छः बार भी आप रिपीटेशन कर सकते हैं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इसके बाद आता है दोस्तों thirty C H. Thirty, thirty C H में यदि हम मेडिसिन का यूज़ कर रहे हैं तो दिन में दो बार भी आप यूज़ करें या तीन बार भी इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। इस बात का विशेष ध्यान रखें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। 200 पोटेंसी का यदि हम सिलेक्शन करते हैं, चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में सुबह शाम आपको यूज़ करनी है। बहुत से लोगों को हमने देखा है डाइल्यूशन में या फॉर्म में आती है तो जीभ में यूज़ करते हैं तो क्या होता है, उनका, उनको स्वाद अच्छा नहीं लगता, तो एक चम्मच पानी लेना है, उसमें चार से छः बूंद डाल लें और सिप सिप करके आप पी लें। इस तरह से भी मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। इसके बाद आता है दोस्तों one M potency. One M potency में आप, मैं यही आपको सलाह दूंगा कि वन एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में यूज़ नहीं किया जाता। यदि आप यूज़ करना चाहते हैं तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस मेडिसिन का यूज़ आप कर सकते हैं। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है।
दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करते समय हमें कुछ परहेज अवश्य करने चाहिए। जब भी हम मेडिसिन यूज़ करते हैं तो कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन, नींबू, खटाई, आम, नींबू का अचार, गुपचुप वगैरह हमें यूज़ नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये जो खटाई होती है हमारी जो मेडिसिन यूज़ हम जो करते हैं उसके पावर को कम कर देती है। जिस तरह से आपने मेडिसिन यूज़ करी है 200 पोटेंसी, 1 एम पोटेंसी, 30 पोटेंसी जो हम मेडिसिन यूज़ करते हैं तो उसके पावर को यह कम कर देती है। इसलिए हमें परहेज होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करते समय अवश्य करने चाहिए ताकि हमें बेहतर से बेहतर और अच्छे से अच्छे रिजल्ट्स मिल सके। आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।